सुप्रभातम। कक्षा नवम, विषय-संस्कृत व्याकरण, पाठ कारक षष्ठी विभक्ति, तिथि ग्यारह छः दो हजार बीस, दिन गुरुवार। मैं आचार्य सत्यप्रकाश झा। प्यारे छात्रों, आज मैं आप लोगों को कारक के षष्ठी विभक्ति के बारे में बताऊंगा। इससे पहले मैंने आपको द्वितीया, तृतीया, चतुर्थी तथा पंचमी विभक्ति तक बता दिया है। अब षष्ठी विभक्ति को बताने के लिए जा रहा हूँ। तो आपके पाठ्यक्रम में है ऊपरी, अधः, पुरतः, पृष्ठतः, इन चार शब्द हैं। अब है संबंध कारक में षष्ठी विभक्ति का प्रयोग होता है। कोई पूछेगा षष्ठी विभक्ति का प्रयोग कहाँ होता है, तो संबंध कारक में षष्ठी विभक्ति का प्रयोग होता है। और संबंध का चिन्ह क्या है? का, के, की। अब हमको देखना है ऊपरी। ऊपरी का अर्थ होता है ऊपर। वृक्षस्य ऊपरी पक्षिणाम नीडाः सन्ति। यहाँ वृक्ष में षष्ठी विभक्ति लगा है, इसलिए क्या बना है? वृक्षस्य बालकस्य। कहता है वृक्ष के ऊपर पक्षी का घोंसला है। दूसरा उदाहरण क्या है? अधः का अर्थ होता है नीचे। तो वृक्षस्य अधः कः अस्ति, तो वृक्ष के नीचे कौन है? तो वृक्ष में भी क्या लगा है? वृक्षस्य षष्ठी विभक्ति। पुरतः सामने से, तो ग्रामस्य पुरतः गांव के सामने से, अर्थात किसी शहर नगर के सामने से जाता है तो पुरतः मतलब हुआ। अब है चौथा क्या है? पृष्ठतः पीछे से, तो नगरस्य पृष्ठतः नगर के पीछे से। कहने का तात्पर्य यह है जो संबंध कारक में षष्ठी विभक्ति का प्रयोग होता है। ऊपरी, अधः, पुरतः, पृष्ठतः इत्यादि शब्दों में षष्ठी विभक्ति का प्रयोग हम करते हैं, जिसका उदाहरण स्वरूप मैंने यहाँ आपको बताया। अब आपके पाठ्यक्रम के अनुसार कारक की षष्ठी विभक्ति भी आज समाप्त हो गया। अब है सप्तमी विभक्ति का प्रयोग हम सब देखेंगे कल। लेकिन इनसे पहले जितना भी मैंने आपको द्वितीया, तृतीया, चतुर्थी, पंचमी तथा षष्ठी विभक्ति आज जो बताया हूँ, उनको आप याद करेंगे। यदि यह आप याद कर लेते हैं तो आपको अनुवाद बनाने में बहुत ही आसानी होगी और आप सरल माध्यम से बड़े-बड़े संस्कृत के अनुवाद को भी आप बना सकते हैं। इसलिए आप लोग घर पर रह करके इन कारक प्रकरण के जितने भी मैंने उदाहरण स्वरूप आपको बताया हूँ, उनको आप याद करेंगे और अपने गृह कार्य में लिखेंगे। तो इस तरह जो है आज हम लोग कारक के षष्ठी विभक्ति को भी पढ़ें। अब है गृह कार्य। तो गृह कार्य के अंतर्गत है जो कारक के षष्ठी विभक्ति को याद करें तथा लिखें। तो यही इनको याद करना है और लिखना है। अब आप लोगों के लिए सिर्फ कारक में सप्तमी विभक्ति का प्रयोग बच गया है। इसी तरह हम लोग क्रमशः पढ़ते जाएंगे और आप लोग भी इन चीज़ों को याद करेंगे। इस तरह इस कोरोना महामारी में भी हम लोग घर पर रह कर के भी अपने पाठ्यक्रम को धीरे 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 समाप्त कर रहे हैं, जिससे आपकी भी समय का बचत हो रहा है और आप इन पाठों को याद करेंगे और घर से कहीं नहीं निकलेंगे। शेष शुभ हो। माता सरस्वती की कृपा आप सब पर बनी रहे। जयतु संस्कृतम, जयतु भारतम।